गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोगों की पढ़ाई बहुत बढ़िया से चल रहा होगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे class 6 का चैप्टर नंबर 1 साइंस का, that is food where does it come from. इसके 3 वीडियो हमने इस चैप्टर्स के बना करके प्लेलिस्ट में डाला हुआ है। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। NCERT tutorial by Deepak academy करके आप लोग टाइप करेंगे तो मेरा चैनल आ जाएगा और उसमें आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वीडियो टाइमली मिलता रहेगा। आज हम लोग आप लोगों की एक्सरसाइज का जो है डिस्कस करेंगे, उसमें कीवर्ड्स जो है कुछ दिए हुए हैं। तो ये कीवर्ड्स जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए, जब तक कीवर्ड्स आप लोगों को पता रहेगा तभी आप लोग ये बेसिक चीज़ों को समझ पाएंगे एक्चुअली ये सब है क्या। ठीक है, तो हम एक बार जो है इसको डिस्कस करेंगे। इंग्रेडिएंट, जैसे कि हमने चैप्टर में पढ़ा था कि इंग्रेडिएंट क्या है, तो any part, any part of the food और substances that are combined to make a particular dish. जैसे कि एक पार्टिकुलर डिश है, जैसे सांभर हम ले लेते हैं, ठीक है, तो सांभर को बनाने में क्या-क्या फूड्स लगते हैं? कुछ वेजिटेबल्स लगते हैं, ठीक है, ऑयल लगता है, घी लगता है, साल्ट लगता है, वाटर लगता है। तो ये फूड्स हो गए और कुछ तो सब्सटेंसेस हो गए, ठीक है। तो ये, ये जो है फूड एंड सब्सटेंसेस आर क्या हो गया, ये इंग्रेडिएंट हो गए फॉर ए पार्टिकुलर डिश, ठीक है। तो ये जो है इंग्रेडिएंट का जो है कीवर्ड का डिफिनीशन हो गया। एडिबल क्या है? एडिबल मतलब होता है फिट टू बी ईटन, मतलब कि वो खाने के लायक हो, that is edible. जैसे एडिबल ऑयल बोलते हैं तो यानी कि that oil is fit to be eaten. Nectar, जैसे कि हमने देखा था कि, अ, जो है बी जो है फूलों पे जो है जा कर के बैठती है और वहाँ से स्वीट जूस को एक्सट्रैक्ट करती है, ठीक है, और उससे जो है वो हनी में कन्वर्ट करके अपने बी हाइव में डालती है। तो नेक्टर जो है स्वीट जूस है ऑब्टेन्ड फ्रॉम फ्लावर, जो कि फ्लावर से मिलता है, ठीक है। अब उसमें आप लोगों ने देखा था कि स्प्राउट, जैसे मूंग की दाल को पानी में जो है डाल करके एक दिन के लिए रख दिया गया था और फिर जो है नेक्स्ट डे जो है उसको निकाल कर गीले कपड़े में बांध कर अगेन जो है फिर एक नेक्स्ट डे के लिए निकले, तो उससे एक वाइटी जो है पोर्शन निकला था, तो उसी को हम स्प्राउट बोलते हैं। तो वो क्या है कि स्टार्ट टू ग्रो, जैसे कोई भी प्लांट होता है उसमें सीड से ही जो है वो प्लांट जो निकलता है, जैसा सबको पता है। तो वो जो जब स्टार्ट टू ग्रो होता है तो उससे एक छोटा सा जो है वाइट पोर्शन का जो है अंकुरित एक जो है वो निकलता है, उसी को हम बोलते हैं ये जो है स्प्राउट, स्टार्ट टू ग्रो, ठीक है। एंड हर्बीवोरस हमने देखा था कि जितने भी एनिमल्स हैं उनको तीन कैटेगरी में हमने डिवाइड किया है। एक तो हर्बीवोर्स हर्बीवोर्स जो है तो वो हर्बीवोर्स क्या है, animals which are depend on plant product only, उसको हम जो है हर्बीवोर्स की कैटेगरी में रखे हैं कि जो केवल प्लांट्स प्रोडक्ट पे ही डिपेंड है। एंड कार्निवोर्स क्या है, animals which are depend on other animals, जो अदर एनिमल्स को मार करके जो है खाते हैं, यानी कि मांसाहारी, उनको जो है कार्निवोर्स में रखा गया है, ठीक है। एंड एक है अमनीवोर्स। अमनीवोर्स मतलब both, some animals depend on plants and animals are called omnivores. तो जैसे कि हमने देखा था कि इसमें कुछ जो है जैसे कि डॉग हो गया, कैट हो गया, human being, sorry human beings नहीं आएंगे क्योंकि ह्यूमन बींग्स तो जो है उसमें, अ, बियर हो गया, क्रो हो गया, तो ये सब जो है आपके अमनीवोर्स में आ गए, ठीक है। तो इस तरह जो है ये की वर्ड जो है हमारा फिनिश हुआ। तो जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि टाइमली आप लोगों को वीडियो मिलता रहेगा। Okay, thank you.